ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। सभी दर्शकों को, श्रोताओं को jai mata di. दूसरा अध्याय, देवताओं के तेज से देवी का प्रादुर्भाव और महिषासुर की सेना का वध। विनियोग। ओम मध्यम चरित्र के विष्णु ऋषि, महालक्ष्मी देवता, उष्णिक छंद, शाकंभरी शक्ति, दुर्गा बीज, वायु तत्व और यजुर्वेद स्वरूप हैं। श्री महालक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए मध्यम चरित्र के पाठ में इसका विनियोग है। ध्यान। मैं कमल के आसन पर बैठी हुई प्रसन्न मुख वाली महिषासुर मर्दिनी भगवती महालक्ष्मी का भजन करता हूँ, जो अपने हाथों में अक्षमाला, फरसा, गदा, बाण, वज्र, पद्म, धनुष, कुंडिका, दंड, शक्ति, खड़ग, ढाल, शंख, घंटा, मधुपात्र, शूल, पाश और चक्र धारण करती हैं। ऋषि कहते हैं, पूर्व काल में देवताओं और असुरों में पूरे सौ वर्षों तक घोर संग्राम हुआ। उसमें असुरों का स्वामी महिषासुर था और देवताओं के नायक इंद्र थे। उस युद्ध में देवताओं की सेना महाबली असुरों से परास्त हो गई। संपूर्ण देवताओं को जीतकर महिषासुर इंद्र बन बैठा। तब पराजित देवता प्रजापति ब्रह्मा जी को आगे करके उस स्थान पर गए जहां भगवान शंकर और विष्णु जी विराजमान थे। देवताओं ने महिषासुर के पराक्रम तथा अपनी पराजय का यथावत वृत्तांत उन दोनों देवेश्वरों से विस्तार पूर्वक सुनाया। वे बोले, हे भगवान, महिषासुर सूर्य, इंद्र, अग्नि, वायु, चंद्रमा, यम, वरुण तथा अन्य देवताओं के अधिकार भी छीनकर स्वयं ही सबका अधिष्ठाता बन बैठा है। उस दुरात्मा महिष ने समस्त देवताओं को स्वर्ग से निकाल बाहर किया है। अब वे मनुष्यों की भांति पृथ्वी पर विचरण करते हुए फिर रहे हैं। दैत्यों की ये सारी करतूत हमने आपसे कह सुनाई। अब हम आपकी शरण में आए हैं, उसके वध का कोई उपाय सोचिए। इस प्रकार देवताओं के वचन सुनकर भगवान विष्णु और शिव ने दैत्यों पर बड़ा क्रोध किया। उनकी भौहें तन गईं तथा मुंह टेढ़ा हो गया। तब अत्यंत कोप में भरे हुए चक्रपाणि श्री विष्णु भगवान के मुख से एक महान तेज प्रकट हुआ। इसी प्रकार ब्रह्मा तथा शंकर भगवान तथा इंद्र आदि अन्यान्य देवताओं के शरीर से भी बड़ा भारी एक तेज निकला और वो तेज मिलकर के एक हो गया। महान तेज का वो पुंज जाजल्यमान पर्वत सा जान पड़ता था। देवताओं ने देखा वहां उसकी ज्वालाएं संपूर्ण दिशाओं में व्याप्त हो रही थी। संपूर्ण देवताओं के शरीर से प्रकट हुए उस तेज की कहीं कोई तुलना ही नहीं थी। हे भक्तजनों, एकाक एकत्रित होने पर वो एक नारी के रूप में परिणित हो गया और अपने प्रकाश से तीनों लोकों में व्याप्त जान पड़ता है।
भगवान शंकर का जो तेज था उससे उस देवी का मुख प्रकट हुआ। यमराज के तेज से उनके सिर में बाल निकल आए। श्री विष्णु भगवान के तेज से उस देवी की भुजाएं प्रकट हुईं। चंद्रमा के तेज से दोनों स्तनों का और इंद्र के तेज से मध्य भाग अर्थात कटि प्रदेश का प्रादुर्भाव हुआ। वरुण के तेज से जंघाएं और पिंडली बनी तथा पृथ्वी के तेज से नितंब भाग प्रकट हुआ। ब्रह्मा जी के तेज से दोनों चरण और सूर्य के तेज से उनकी उंगलियां प्रकट हुईं। वसुओं के तेज से हाथों की उंगलियां और कुबेर के तेज से नासिका प्रकट हुई। उस देवी के दांत प्रजापति के तेज से और तीन नेत्र अग्नि के तेज से प्रकट हुए थे। उसकी भौहें संध्या के और कान वायु के तेज से उत्पन्न हुए। इस प्रकार अन्यान्य देवताओं के तेज से भी उस कल्याणमयी देवी का आविर्भाव हुआ। तदंतर समस्त देवताओं के तेज पुंज से प्रकट हुई देवी को देख करके महिषासुर के सताए हुए देवता बड़े प्रसन्न हुए। सब मां भगवती की जय जयकार करने लगे। बोलो जगदम्बा भवानी की जय। इस तरह मां का प्राकट्य हुआ। पिनाकधारी भगवान शंकर ने अपने शूल से एक शूल निकालकर उन्हें दिया और फिर भगवान विष्णु ने अपने चक्र से उत्पन्न एक और चक्र मां भगवती को अर्पण किया। वरुण ने भी शंख भेंट किया। अग्नि ने उन्हें शक्ति दी और वायु ने धनुष दिया और बाण दिए और बाणों से भरे हुए दो तर्कस, तर्कस प्रदान किए। सहस्त्र नेत्रों वाले देवराज इंद्र ने अपने वज्र से वज्र उत्पन्न करके दिया और ऐरावत हाथी से उतारकर एक घंटा भी प्रदान किया। यमराज ने कालदंड से दंड, वरुण ने पाश, प्रजापति ने स्फटिक की माला, ब्रह्मा जी ने अपना कमंडल भेंट किया। सूर्य ने देवी के समस्त रोमकूपों में अपनी किरणों का तेज भर दिया। काल ने उन्हें चमकती हुई ढाल और तलवार दी। क्षीर समुद्र ने उज्जवल हार और कभी जीर्ण ना होने वाले दो दिव्य वस्त्र भेंट किए। साथ ही उन्होंने दिव्य चूड़ामणि, दो कुंडल, कड़े उज्जवल अर्धचंद्र, सब बाहुओं के लिए कैयूर, दोनों चरणों के लिए निर्मल नूपुर, गले की सुंदर हंसली और सब अंगुलियों में पहनने के लिए रत्नों से बनी हुई मुद्रिकाएं प्रदान की। विश्वकर्मा ने उन्हें अत्यंत निर्मल फरसा भेंट किया। साथ ही अनेक प्रकार के अस्त्र और अभेद्य कवच प्रदान किए। इसके सिवा मस्तक और वक्षस्थल पर धारण करने के लिए कभी ना कुमलाने वाले सुंदर सुंदर कमलों की मालाएं प्रस्तुत की। जलधि ने उन्हें सुंदर कमल का फूल भेंट किया। हिमालय ने सवारी के लिए सिंह तथा भांति भांति के रत्न समर्पित किए। धनाध्यक्ष कुबेर ने मधु से भरा हुआ पात्र दान किया और संपूर्ण नागों के राजा शेष ने, जो इस संपूर्ण पृथ्वी को धारण करते हैं, उन्हें बहुमूल्य मणियों से विभूषित एक नागहार भेंट किया।
इस प्रकार अन्य देवताओं ने भी आभूषण और अस्त्र शस्त्र देकर देवी का सम्मान किया। तत्पश्चात उन्होंने बारंबार अट्टहास पूर्वक उच्च स्वर से गर्जना की। उनके भयंकर नाद से संपूर्ण आकाश गुंजायमान होने लगा। देवी का वो अत्यंत उच्च स्वर से किया हुआ सिंहनाद कहीं भी समा नहीं सका। आकाश उनके सामने बड़ा लघु प्रतीत होने लगा। उससे बड़े ज़ोर की प्रतिध्वनि हुई, जिससे संपूर्ण विश्व में हलचल मच गई और समुद्र कांप उठे, पृथ्वी डोलने लगी और समस्त पर्वत हिलने लगे। उस समय देवताओं ने अत्यंत प्रसन्नता के साथ सिंह वाहिनी भवानी से कहा, हे देवी, आपकी सदा ही जय हो। साथ ही महर्षियों ने भक्ति भाव से विनम्र होकर उनका स्तवन किया। संपूर्ण त्रिलोकी को शोभग्रस्त देख दैत्यगण अपनी समस्त सेना को कवच आदि से सुसज्जित कर हाथों में हथियार ले सहसा ही उठकर खड़े हो गए। उसी समय महिषासुर ने बड़े क्रोध में आकर कहा, अरे, ये क्या हो रहा है? फिर वो संपूर्ण असुरों से घिरकर उस सिंहनाद की ओर लक्ष्य करके दौड़ा। आगे पहुंचकर जब उसने उस देवी को देखा जो अपनी प्रभा से तीनों लोगों को प्रकाशित कर रही थी, उनके चरणों के भार से पृथ्वी दबी दबी जा रही थी। माथे के मुकुट से आकाश में रेखा सी खिंची जा रही थी। वे अपने धनुष की टंकार से सातों पातालों को शुद्ध किए देती थी। देवी अपनी हज़ारों भुजाओं से संपूर्ण दिशाओं को आच्छादित करके खड़ी थी। तदंतर उनके साथ दैत्यों का युद्ध छिड़ गया। नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्रों के प्रहार से संपूर्ण दिशाएँ उद्भासित होने लगी। चिक्षुर नामक महान असुर जो महिषासुर का सेना नायक था, वो देवी के साथ युद्ध करने लगा। और भक्तजनों, अन्य दैत्यों की चतुरंगणी सेना को साथ लेकर चामर नाम का दैत्य भी लड़ने लगा। साठ हज़ार रथियों के साथ उदग्र नाम का महादैत्य भी लोहा लेने लगा। एक करोड़ रथियों के साथ महाहनु नाम का दैत्य युद्ध करने लगा, जिसके रोए तलवार के समान तीखे थे। वो असीलोमा नाम का दैत्य पाँच करोड़ रथी सैनिकों सहित युद्ध में आ डटा। साठ लाख रथियों से घिरा हुआ बास्कल नाम का दैत्य युद्ध भूमि में माँ से लड़ने के लिए आ गया। परिवारित नाम राक्षस, हाथी सवार और घुड़सवारों के अनेक दलों के साथ एक करोड़ रथियों की सेना लेकर युद्ध करने आया। बिडाल नामक दैत्य पाँच अरब रथियों से घिरकर लोहा लेने लगा। उनके अतिरिक्त और भी हज़ारों महादैत्य रथ, हाथी, घोड़ों की सेना लेकर वहाँ देवी के साथ युद्ध करने को प्रस्तुत हुए। स्वयं महिषासुर उस रणभूमि में कोटि कोटि सहस्त्र रथ, हाथी, घोड़ों की सेना से घिरा हुआ खड़ा था। वे दैत्य देवी के साथ तोमर, भिंदीपाल, शक्ति, मूसल, खड़ग, परशु और पट्टिश आदि अस्त्र शस्त्रों का प्रहार करते हुए युद्ध कर रहे थे। कुछ दैत्यों ने उन पर शक्ति का प्रहार किया। कुछ लोगों ने मां भगवती पर पाश फेंके तथा कुछ दैत्यों ने खड़ग से प्रहार करके देवी को मार डालने का उद्योग किया। देवी ने भी क्रोध में भरकर खेल ही खेल में अपने अस्त्र शस्त्रों की वर्षा करके उन दैत्यों के तमाम अस्त्र शस्त्र काट डाले। उनके मुख पर परिश्रम या थकावट का रंच मात्र भी चिन्ह नहीं था। देवता और ऋषि उनकी स्तुति करते थे और वे भगवती परमेश्वरी दैत्यों के शरीरों पर अपने अस्त्र शस्त्रों की वर्षा करती रहीं। देवी का वाहन सिंह भी क्रोध में भरकर गर्दन के बालों को हिलाता हुआ असुरों की सेना में इस प्रकार विचरण करने लगा, मानो वनों में दावानल फैल रही हो। रणभूमि में दैत्यों के साथ युद्ध करती हुई अंबिका माता ने जितने निश्वास छोड़े वे सभी तत्काल सैकड़ों हजारों गणों के रूप में प्रकट हो गए तथा परशु, भिंदी, पाल, खड़ग और पट्टिश आदि अस्त्र शस्त्रों के द्वारा असुरों का सामना करने लगे और संहार करने लगे। देवी की शक्ति से बड़े हुए वे गण असुरों का नाश करते हुए नगाड़ा और शंख बजाने लगे। उस संग्राम महोत्सव में कितने ही गण मृदंग बजा रहे थे। तदंतर देवी ने त्रिशूल से, गदा से, शक्ति की वर्षा से और खड़ग आदि से सैकड़ों महादैत्यों का संहार कर दिया। कितनों को घंटे के भयंकर नाद से मूर्छित करके मार गिराया। बहुतेरे दैत्यों को पास से बांधकर धरती पर घसीटा। कितने ही दैत्य उनकी तीखी तलवार की मार से दो दो टुकड़े हो गए। कितने ही गदा की चोट से घायल होकर धरती पर सो गए। कितने ही मुसल की मार से अत्यंत आहत होकर रक्त का वमन करने लगे। कुछ दैत्य शूल से छाती फट जाने के कारण पृथ्वी पर ही ढेर हो गए। उस रण संग्राम में बाण समूहों की वृष्टि से कितने ही असुरों की कमर टूट गई। बाज की तरह झपटने वाले देव पीड़क दैत्यगण अपने प्राणों से हाथ धोने लगे। किन्हीं की बाहें छिन्न भिन्न हो गईं, कितनों की गर्दनें कट गईं, कितने ही दैत्यों के मस्तक कट कट कर गिरने लगे। कुछ लोगों के शरीर के मध्य भाग के कितने ही टुकड़े हो गए। कितने ही महादैत्य जांघें कट जाने से पृथ्वी पर गिर पड़े। कितनों कोई देवी ने एक बाह, एक पैर और एक नेत्र वाले करके दो टुकड़ों में चीर दिया। कितने ही दैत्य मस्तक कट जाने पर भी गिरकर फिर उठ जाते हैं। केवल धड़ के रूप में ही अच्छे अच्छे हथियार लेकर देवी के साथ पुनः युद्ध करने लगते हैं। दूसरे कमंद युद्ध के बाजों की लय पर नाचते थे। कितने बिना सिर के धड़ हाथों में खड़ग, शक्ति और सृष्टि लिए दौड़ते थे। दूसरे दूसरे महादैत्य ठहरो ठहरो कहकर देवी को युद्ध के लिए ललकारते थे। जहां वह घोर संग्राम हुआ वहां की धरती देवी के गिराए हुए रथ, हाथी, घोड़ों और असुरों की लाशों से ऐसी पट गई कि वहां चलना फिरना असंभव हो गया। दैत्यों की सेना में हाथी, घोड़े, असुरों के शरीर से इतना अधिक मात्रा में रक्तपात हुआ कि थोड़ी देर में वहां खून की बड़ी बड़ी नदियां बहने लगी।
जगदम्बा ने असुरों की विशाल सेना को क्षण भर में नष्ट कर दिया और भक्तजनों ऐसे नष्ट कर दिया जैसे तृण और काठ के भारी ढेर को आग जो है कुछ ही क्षणों में भस्म कर देती है। और वो सिंह भी गर्दन के बालों को हिला हिलाकर जोर जोर से गर्जना करता हुआ दैत्यों के शरीरों से मानो उनके प्राण चुन लेता था। वहां देवी के गणों गणों ने भी उन महादैत्यों के साथ ऐसा युद्ध किया जिससे आकाश में खड़े हुए देवता उन सब पर बड़े संतुष्ट हुए और माँ भगवती चामुंडा देवी पर, माँ महामाया पर पुष्प वर्षा होने लगी। बोलो जगदम्बा भवानी की जय। इस प्रकार श्री मार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मनवंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में महिषासुर की सेना का वध नामक ये दूसरा अध्याय संपूर्ण हुआ।